प्यारे बच्चों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम आपकी कक्षा 10 की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के सातवें पाठ लोकतंत्र के परिणाम पर चर्चा कर रहे हैं। अब तक हमने लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कैसे करें, लोकतंत्र की अच्छाइयाँ, उत्तरदायी, जिम्मेवार और वैध शासन, पारदर्शिता, आर्थिक समृद्धि और विकास, असमानता और गरीबी में कमी तथा सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य में लोकतंत्र की भूमिका पर चर्चा की है और इन सब मामलों में लोकतंत्र के परिणामों को समझा है। अब हम इससे आगे चलते हैं और नागरिकों की गरिमा और आज़ादी की कसौटी पर लोकतंत्र के परिणामों को परखने का प्रयास करते हैं। तो बच्चों, व्यक्ति की गरिमा और आज़ादी के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफी आगे है। प्रत्येक व्यक्ति अपने साथ के लोगों से सम्मान पाना चाहता है। प्राय टकराव तभी पैदा होता है जब कुछ लोगों को लगता है कि उनके साथ सम्मान का व्यवहार नहीं हो रहा है। गरिमा और आज़ादी की इच्छा ही लोकतंत्र का आधार है। दुनिया भर की लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ इस बात को मानती हैं, कम से कम सिद्धांत के तौर पर तो इसे माना ही जाता है। अलग-अलग लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में इन बातों पर अलग-अलग स्तर का आचरण होता है। लोकतांत्रिक सरकारें सदा नागरिकों के अधिकारों का सम्मान नहीं करती। जो देश लंबे समय तक साम्राज्यवादी शक्तियों के अधीन उपनिवेश बने रहे, विशेषकर उन समाजों को अवश्य यह अनुभव करना चाहिए कि सभी नागरिक समान हैं। तो बच्चों, यहाँ आप स्त्रियों की गरिमा का भी उदाहरण ले सकते हैं। संसार के अधिकांश समाज पुरुष प्रधान समाज रहे हैं। महिलाओं ने दुनिया भर में अपने अधिकारों की प्राप्ति के लिए लंबा संघर्ष किया है और संघर्ष के बाद अब जाकर यह माना जाने लगा है कि महिलाओं के साथ गरिमा और समानता का व्यवहार लोकतंत्र की अनिवार्य शर्त है। और आज यदि समाज में महिलाओं को महत्व दिया जाने लगा तो इसका यह अर्थ नहीं है कि औरतों के साथ सदा से सम्मान का व्यवहार हुआ है। फिर भी एक बार जब सिद्धांत रूप में इस बात को स्वीकार कर लिया गया है तो अब औरतों के लिए वैधानिक और नैतिक रूप से अपने प्रति गलत मान्यताओं और व्यवहारों के विरुद्ध संघर्ष करना आसान हो गया है। अलोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में यह बात संभव ना थी क्योंकि वहाँ व्यक्तिगत आज़ादी और गरिमा ना तो वैधानिक रूप से मान्य है और ना ही नैतिक रूप से। बच्चों, इसी प्रकार आप जातिगत असमानता पर भी विचार कर सकते हैं। भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था ने कमज़ोर और भेदभाव का शिकार हुई जातियों के लोगों के समान दर्जे और समान अवसर की मांग की ओर ध्यान दिया है। वैसे आज भी जातिगत भेदभाव और दमन के उदाहरण हमें देश के लगभग सभी भागों में देखने को मिलते हैं, पर उनके पक्ष में कानूनी या नैतिक बल नहीं होता है। संभवतः इसी कारण से आम लोग अपने लोकतांत्रिक अधिकारों के प्रति अधिक सजग हुए हैं। बच्चों, लोकतंत्र से लगाई गई उम्मीदों को किसी लोकतांत्रिक देश के मूल्यांकन का आधार भी बनाया जा सकता है। लोकतंत्र की एक अनोखी विशेषता है कि इसकी जाँच परख और परीक्षा कभी समाप्त नहीं होती है। जब लोकतंत्र एक जाँच पर खरा उतरता है तो उसकी अगली जाँच आ जाती है। लोगों को जब लोकतंत्र से थोड़ा लाभ मिल जाता है तो वे और लाभों की मांग करने लगते हैं। वे लोकतंत्र से और अच्छा काम चाहते हैं। यही कारण है कि जब उनसे लोकतंत्र के कामकाज के बारे में पूछा जाता है तो वे हमेशा लोकतंत्र से जुड़ी अपनी अन्य अपेक्षाएँ और इच्छाएँ प्रकट करने लगते हैं और शिकायतों की बौछार कर देते हैं। शिकायतों का बना रहना भी लोकतंत्र की सफलता की गवाही देता है। इससे पता चलता है कि लोग सचेत हो गए हैं और वे सत्ता में बैठे लोगों के कामकाज का आलोचनात्मक मूल्यांकन करने लगे हैं। बच्चों, आप यह ना समझें कि लोगों द्वारा लोकतंत्र की आलोचना करना कोई बुरी बात है। लोकतंत्र के कामकाज से लोगों का असंतोष प्रकट करना लोकतंत्र की सफलता को तो बताता ही है, साथ ही यह लोगों के प्रजा से नागरिक बनने की गवाही भी देता है। आज अधिकांश लोग मानते हैं कि सरकार की कार्रवाई पर उनके वोट से असर पड़ता है और यह उनके अपने हितों को भी प्रभावित करता है। यह भी लोकतंत्र का एक सकारात्मक परिणाम है। बच्चों, आप दिए हुए इस ग्राफ को देखकर यह जान सकते हैं कि दक्षिण एशिया में पाकिस्तान को छोड़कर अन्य सभी देशों के नागरिक यह मानते हैं कि उनके वोट का असर पड़ता है।
यह लोकतंत्र का एक सकारात्मक परिणाम है। साथ ही आप रोजा पार्क्स के दिए हुए इस कार्टून को देखकर लोकतंत्र द्वारा नागरिकों की गरिमा और आज़ादी को सुनिश्चित करने वाले परिणाम को भी अनुभव कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम लोकतंत्र के परिणाम पाठ पर विभिन्न वर्षों में बोर्ड की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। इससे आपको इस पाठ को बेहतर ढंग से समझने में सहायता मिलेगी। तो आइए चलते हैं पहले प्रश्न पर। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आर्थिक असमानताओं को कम करने में अधिक सफल नहीं हो पाई हैं। इस कथन को न्याय संगत ठहराइए। ये प्रश्न आया था। तो बच्चों सोचिए इस प्रश्न का उत्तर कैसे दिया जाना चाहिए। बच्चों, आपको याद होगा कि हमने चर्चा की थी कि लोकतांत्रिक व्यवस्था राजनीतिक समानता पर आधारित होती है। प्रतिनिधियों के चुनाव में हर व्यक्ति का वजन बराबर होता है, चाहे वह देश का सबसे धनी उद्योगपति हो या निर्धन रिक्शा चालक, दोनों के मतों का मूल्य एक बराबर है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में व्यक्तियों को राजनीतिक समानता तो मिल जाती है, लेकिन इसके साथ-साथ हम प्राय आर्थिक असमानता को भी बढ़ता हुआ पाते हैं। मुट्ठी भर धनी लोग आय और संपत्ति में अपने अनुपात से बहुत अधिक हिस्सा पाते हैं। दक्षिण अफ्रीका और ब्राजील जैसे देशों में ऊपरी 20% लोगों को कुल राष्ट्रीय आय के 60% हिस्से पर अधिकार प्राप्त है, जबकि सबसे नीचे के 20% लोग राष्ट्रीय आय के केवल 3% हिस्से पर ही जीवन व्यतीत करते हैं। भारत में भी लोकतंत्र होने के बावजूद आय और संपत्ति की विषमताएँ बहुत अधिक हैं। डेनमार्क और हंगरी जैसे देश इस मामले में कहीं अधिक बढ़िया कहे जा सकते हैं। वहां ऊपर के 20% लोगों को राष्ट्रीय आय का लगभग 34.5% भाग मिलता है, जबकि नीचे के 20% लोगों को राष्ट्रीय आय का लगभग 10% भाग मिलता है। भारतीय संविधान के लागू होने की पूर्व संध्या पर डॉक्टर अंबेडकर ने कहा भी था कि कल से हम ऐसी व्यवस्था में प्रवेश कर रहे हैं जहां राजनीतिक समानता तो होगी, किंतु व्यापक सामाजिक और आर्थिक असमानता भी इसके साथ ही दिखाई देगी। तो बच्चों, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य प्रकार की शासन व्यवस्थाओं से बेहतर है, इस कथन को न्याय संगत ठहराइए। तो बच्चों सोचिए जरा, इस प्रश्न का उत्तर कैसे दिया जाना चाहिए।
तो बच्चों, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के तानाशाही जैसी अन्य प्रकार की शासन व्यवस्थाओं से बेहतर होने के कम से कम तीन कारण हैं। पहला कारण यह है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था एक वैध शासन व्यवस्था है। यह काम करने में देरी कर सकती है, कम कार्यकुशल हो सकती है, इसमें भ्रष्टाचार हो सकता है, यह लोगों की जरूरतों की कुछ हद तक अनदेखी कर सकती है, लेकिन लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था लोगों की अपनी शासन व्यवस्था है। इसी कारण से पूरी दुनिया में लोकतंत्र के विचार के प्रति जबरदस्त समर्थन का भाव है। दक्षिण एशिया में पाकिस्तान को छोड़कर अन्य सभी देशों में लोकतंत्र को तानाशाही के ऊपर वरीयता दी गई है। लोकतंत्र के प्रति समर्थन लोकतांत्रिक शासन वाले देशों में तो है ही, बल्कि उन देशों में भी है जहां लोकतांत्रिक सरकारें नहीं हैं। वहां भी लोग अपने द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों का शासन चाहते हैं। वे यह भी मानते हैं कि लोकतंत्र उनके देश के लिए उपयुक्त है। अपने प्रति समर्थन पैदा करने की लोकतंत्र की क्षमता भी लोकतंत्र का ही एक परिणाम है और इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। दूसरा कारण यह है कि लोकतंत्र सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य लाता है। यह सद्भावपूर्ण सामाजिक जीवन उपलब्ध करवाता है। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं अनेक तरह के सामाजिक विभाजनों को संभालती हैं। लोकतंत्र के कारण ही बेल्जियम ने अपने यहाँ के विभिन्न जातीय समूहों की आकांक्षाओं के बीच सफलतापूर्वक सामंजस्य स्थापित किया। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं आमतौर पर अपने अंदर की प्रतिद्वंद्विताओं को संभालने की प्रक्रिया विकसित कर लेती हैं। इससे इन टकरावों के विस्फोटक या हिंसक रूप लेने का संदेह कम हो जाता है। लोकतंत्र के द्वारा हम अपने समाज के विभिन्न समूहों के बीच के अंतरों और विभेदों का आदर करना सीख लेते हैं और इनके बीच बातचीत से सामंजस्य बैठाने का तरीका विकसित कर लेते हैं। इस काम के लिए लोकतंत्र सबसे अच्छा है। तीसरा कारण यह है कि व्यक्ति की गरिमा और आज़ादी के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफ़ी आगे है। प्रत्येक व्यक्ति अपने साथ के लोगों से सम्मान पाना चाहता है। प्राय टकराव तभी पैदा होते हैं जब कुछ लोगों को लगता है कि उनके साथ सम्मान का व्यवहार नहीं किया गया। गरिमा और आज़ादी की इच्छा ही लोकतंत्र का आधार है। इन सभी कारणों से हम कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य प्रकार की शासन व्यवस्थाओं से बेहतर है। तो बच्चों, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, लोकतांत्रिक व्यवस्था की बड़ी सफलता नियमित और निष्पक्ष चुनावों में है। इस कथन का विश्लेषण कीजिए। तो बच्चों, जरा सोचिए, इस प्रश्न का उत्तर किस प्रकार दिया जाना चाहिए। बच्चों, हम जानते हैं कि लोकतंत्र उत्तरदायी, जिम्मेवार और वैध शासन को सुनिश्चित करता है। ऐसा होने के लिए यह अत्यंत अनिवार्य है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में नियमित और निष्पक्ष चुनाव होते रहें। नियमित और निष्पक्ष चुनावों से ही लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था जनता की अपनी शासन व्यवस्था बनती है और उसे वैधता प्राप्त होती है। नियमित और निष्पक्ष चुनाव कराने के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ ज़्यादा सफल हुई हैं, परंतु ऐसे चुनाव कराने में जिसमें सबको अवसर मिले उनका रिकॉर्ड अधिक अच्छा नहीं रहा है। नियमित चुनाव का अर्थ है कि चुनाव नियमित रूप से निश्चित अंतराल के बाद होते रहें। लोकतंत्र की सफलता के लिए ऐसा होना आवश्यक है, क्योंकि समय-समय पर जनादेश लेने पर कोई सरकार जनता की सही प्रतिनिधि ही मानी जा सकती है। नियमित रूप से चुनाव होने पर ही शासक जनता की बदलती आकांक्षाओं, जरूरतों, इच्छाओं और भावनाओं के साथ अपने को समायोजित कर सकते हैं। जब ऐसा होता है, केवल तभी ऐसा कहा जा सकता है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था सफल रही है। भारत में संसद और राज्य विधायिकाओं के चुनाव तो नियमित रूप से और निश्चित समय अवधि के बाद प्रारंभ से ही होते रहे हैं, क्योंकि इस बारे में भारत के संविधान में स्पष्ट रूप से प्रारंभ से ही प्रावधान किया गया था। किंतु पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनाव पहले नियमित रूप से नहीं होते थे, क्योंकि उन्हें संवैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं था। अतः भारत में जमीनी स्तर पर लोकतंत्र की सफलता संदिग्ध थी। उन्नीस सौ तिरानवे में किए गए तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधनों के द्वारा ग्राम पंचायतों, नगर निगमों और नगर पालिकाओं को भी संवैधानिक दर्जा दिया गया और अब इन संस्थाओं के चुनाव भी नियमित रूप से होते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि भारत में जमीनी स्तर पर भी लोकतांत्रिक व्यवस्था सफल हो रही है। निष्पक्ष चुनावों का अर्थ है कि सभी उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने और जीतने का बराबर अवसर मिले और सरकार में शामिल लोगों, धनी और शक्तिशाली व्यक्तियों को चुनाव में खड़े होने और चुनाव लड़ने में कोई अनुचित लाभ ना मिले। ऐसा होना लोकतांत्रिक व्यवस्था की सफलता के लिए अत्यंत अनिवार्य है। यदि धनी, शक्तिशाली और सरकार में शामिल लोग चुनाव प्रक्रिया को अनुचित रूप से प्रभावित करके बेईमानी पूर्वक अपनी जीत सुनिश्चित कर लेते हैं तो ऐसी व्यवस्था वास्तविक लोकतंत्र नहीं कहलाएगी। भारत में चुनाव आयोग चुनावों को निष्पक्ष बनाने के यथासंभव उपाय करता है, किंतु फिर भी धन बल, बाहुबल, मीडिया पर नियंत्रण और सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग के कारण अभी भी भारत में होने वाले चुनावों को पूर्णतः निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता। चुनाव आयोग को चुनावों को निष्पक्ष बनाने के लिए और अधिक प्रयास करने की आवश्यकता है, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था की बड़ी सफलता नियमित और निष्पक्ष चुनावों में ही निहित है। तो बच्चों, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। शिकायतों का बने रहना लोकतंत्र की सफलता की गवाही देता है। उदाहरणों सहित कथन की पुष्टि कीजिए। तो बच्चों, जरा सोचिए कैसे दिया जाए इस प्रश्न का उत्तर। बच्चों, लोकतंत्र की एक विशेषता है कि इसकी जाँच परख और परीक्षा कभी समाप्त नहीं होती। लोकतंत्र एक जाँच पर खरा उतरे तो अगली जाँच आ जाती है। लोगों को जब लोकतंत्र से थोड़ा लाभ मिल जाता है तो वे और लाभों की मांग करने लगते हैं। वे लोकतंत्र से और अच्छा काम चाहते हैं। यही कारण है कि जब उनसे लोकतंत्र के कामकाज के बारे में पूछते हैं तो वे हमेशा लोकतंत्र से जुड़ी अपनी अन्य अपेक्षाओं और इच्छाओं को प्रकट करने लगते हैं और शिकायतों की बौछार कर देते हैं। उदाहरणार्थ, स्वतंत्रता के समय भारत में स्वास्थ्य सेवाओं, शिक्षा, लड़कियों की सामाजिक और शैक्षणिक स्थिति काफ़ी दयनीय थी। आर्थिक विकास और रोजगार की हालत भी काफ़ी निम्न स्तर की थी। आज स्वतंत्रता के तिहत्तर वर्षों के बाद इन सभी क्षेत्रों में हमने विकास की एक लंबी यात्रा सफलतापूर्वक पूर्ण कर ली है, लेकिन लोगों की शिकायतें अभी भी समाप्त नहीं हुई हैं। वे इन सभी और अन्य अनेक क्षेत्रों में और अधिक विकास चाहते हैं। इसी प्रकार बिजली, सड़कों, रेल, बैंक, उपभोक्ता वस्तुओं की उपलब्धता, अनाज तथा अन्य कृषि वस्तुओं की पैदावार, विभिन्न प्रकार की सेवाओं जैसे विधिक सेवा, वित्तीय सेवा, इंजीनियरिंग, उच्च शिक्षा, जहाजरानी, चिकित्सा आदि के उत्पादन और वितरण में हमने एक लंबी छलांग लगाई है। लेकिन लोगों की अपेक्षाएँ अभी भी पूरी नहीं हुई हैं और वे प्राय कभी यह तो कभी वह शिकायत करते ही रहते हैं। शिकायतों का बने रहना भी लोकतंत्र की सफलता की गवाही देता है। इससे पता चलता है कि लोग सचेत हो गए हैं और वे सत्ता में बैठे लोगों के कामकाज का आलोचनात्मक मूल्यांकन करने लगे हैं। लोकतंत्र के कामकाज से लोगों का असंतोष प्रकट करना लोकतंत्र की सफलता को तो बताता ही है, साथ ही यह लोगों के प्रजा से नागरिक बनने की गवाही भी देता है।
तो बच्चों, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। व्यक्ति की आज़ादी और गरिमा के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफी आगे है। इस कथन को न्याय संगत ठहराइए। तो बच्चों, क्या ख्याल है, क्या होगा इसका सही उत्तर? बच्चों, अगर कोई एक ऐसी कसौटी चुननी हो जिस पर परखने पर लोकतांत्रिक व्यवस्था अन्य शासन व्यवस्थाओं से मीलों आगे दिखाई देती है, तो वह है नागरिकों की गरिमा और आज़ादी। व्यक्ति की गरिमा और आज़ादी के मामले में कोई भी अन्य शासन प्रणाली लोकतांत्रिक व्यवस्था से मुकाबला नहीं कर सकती है। चीन और भूतपूर्व सोवियत संघ का उदाहरण लीजिए। भारत की तुलना में इन दोनों कम्युनिस्ट तानाशाही वाले देशों में आर्थिक विकास का स्तर ऊंचा रहा है, किंतु यहाँ के आम नागरिकों को कभी यह पता नहीं चल पाया कि आज़ादी और व्यक्ति की गरिमा किस चिड़िया का नाम है। इन देशों में नागरिकों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता बिल्कुल नहीं है। यदि कोई व्यक्ति सरकार से असहमति दिखाने की हल्की सी भी कोशिश करता है तो उसे सरकारी या कम्युनिस्ट पार्टी के भयंकर उत्पीड़न और दमन का सामना करना पड़ता है। लेनिन, स्टालिन, माओ जैसे तानाशाह शासकों ने अपना विरोध करने पर लाखों लोगों को भयंकर यातनाएं दी और उन्हें मौत के घाट उतार दिया। पाकिस्तान के सैनिक तानाशाहों ने अपने देश में नागरिक आज़ादी का गला घोंटने में कोई कसर नहीं छोड़ी। भूतपूर्व पूर्वी पाकिस्तान और वर्तमान के बांग्लादेश के लोगों पर जबरदस्ती उर्दू थोप कर और उनका जातीय संहार करके, बच्चियों और औरतों के साथ बलात्कार करके पाकिस्तानी सेना ने बांग्ला लोगों के मानवाधिकारों के चीथड़े उड़ाकर उनकी मानवीय गरिमा को भी तार-तार कर दिया था। गैर लोकतांत्रिक देशों में व्यक्ति की गरिमा के लिए कोई स्थान नहीं होता है और उन्हें कोई भी मानवाधिकार या मूलाधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। वहाँ शासकों की दृष्टि में आम आदमी का कोई सम्मान या महत्व नहीं होता है। दूसरी ओर लोकतांत्रिक व्यवस्था नागरिकों के सम्मान, गरिमा और आज़ादी को सुनिश्चित करने का यथासंभव प्रयास करती है। भारत का संविधान व्यक्ति की गरिमा को अपना आदर्श घोषित करता है और भारत के प्रत्येक नागरिक को समानता, न्याय और स्वतंत्रता देने की घोषणा करता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने साथ के लोगों से सम्मान पाना चाहता है। प्राय टकराव तभी पैदा होते हैं जब कुछ लोगों को लगता है कि उनके साथ सम्मान का व्यवहार नहीं किया गया है। गरिमा और आज़ादी की इच्छा ही लोकतंत्र का आधार है। दुनिया भर की लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं इस बात को मानती हैं, कम से कम सैद्धांतिक रूप से तो मानती ही हैं।
अलग-अलग लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में इन बातों पर अलग-अलग तरह का आचरण होता है। लोकतांत्रिक सरकारें सदा नागरिकों के अधिकारों का सम्मान नहीं करती, फिर भी जो समाज लंबे समय तक औपनिवेशिक शासन के अधीन रहे हैं, उन्हें यह अनुभव करना चाहिए कि सभी नागरिक समान हैं। यदि हम स्त्रियों की गरिमा की बात करें तो दुनिया भर में पुरुष प्रधान समाज और उनकी संस्थाओं के विरुद्ध लंबा संघर्ष करके आज स्त्रियों ने लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में यह मनवा लिया है कि महिलाओं के साथ गरिमा और समानता का व्यवहार लोकतंत्र की जरूरी शर्त है। इससे अब औरतों के लिए वैधानिक और नैतिक रूप से अपने प्रति गलत मान्यताओं और व्यवहारों के विरुद्ध संघर्ष करना आसान हो गया है। अलोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में यह बात संभव ना थी, क्योंकि वहाँ व्यक्तिगत आज़ादी और गरिमा ना तो वैधानिक रूप से मान्य है और ना ही नैतिक रूप से। यही बात जातिगत असमानता पर भी लागू होती है। भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था ने कमजोर और भेदभाव का शिकार हुई जातियों के लोगों के समान दर्जे और अवसर की मांग की ओर ध्यान दिया है। आज भी जातिगत भेदभाव और दमन के उदाहरण देखने को मिलते हैं, पर उनके पक्ष में कानूनी या नैतिक बल नहीं होता है। संभवतः इसी कारण से आम लोग अपने लोकतांत्रिक अधिकारों के प्रति अधिक सावधान हुए हैं। तो बच्चों, अब हम आते हैं इस पाठ के अंतिम प्रश्न पर। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाएँ शांति और सद्भाव का जीवन जीने में नागरिकों के लिए मददगार होती हैं। उदाहरण सहित कथन की पुष्टि कीजिए। बच्चों, लोकतांत्रिक व्यवस्था से यह उम्मीद करना उचित है कि वह सद्भावपूर्ण सामाजिक जीवन उपलब्ध करवाएँगी। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ अनेक तरह के सामाजिक विभाजनों को संभालती हैं। उदाहरणार्थ, बेल्जियम ने अपने यहाँ के विभिन्न जातीय समूहों की आकांक्षाओं के बीच सफलतापूर्वक सामंजस्य स्थापित किया है। लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आमतौर पर अपने अंदर की प्रतिद्वंद्विताओं को संभालने की प्रक्रिया विकसित कर लेती हैं। इससे इन टकरावों के विस्फोटक या हिंसक रूप लेने का संदेह कम हो जाता है। गैर लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ प्राय अपने भीतरी सामाजिक मतभेदों की ओर ध्यान ही नहीं देती हैं और उन्हें दबाने की कोशिश करती हैं, जिससे टकराव होते हैं और नागरिक शांति और सद्भाव का जीवन नहीं जी पाते। लेकिन श्रीलंका का उदाहरण यह बताता है कि लोकतंत्र शांति और सद्भाव का जीवन तभी सुनिश्चित कर सकता है जब वह इन दो शर्तों को पूरा करे। पहली शर्त है बहुमत को अल्पमत का भी सदैव ध्यान रखना चाहिए और दूसरी शर्त है प्रत्येक नागरिक को किसी न किसी अवसर पर बहुमत का हिस्सा बनने का मौका मिलना चाहिए।
तो बच्चों, इसी के साथ आपकी कक्षा 10 की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक के सातवें पाठ पर चर्चा आज पूर्ण हुई। आशा है यह आपको रुचिपूर्ण और उपयोगी लगी होगी। अगले अंक में आपसे फिर भेंट होगी। तब तक के लिए नमस्कार।